Hello guys, welcome back to Hackers Hub. ये css tutorial video series की थ्री थर्ड नंबर वीडियो है, जिसमें हम CSS के बैकग्राउंड्स के बारे में जानेंगे। बैकग्राउंड्स में क्या क्या आप एडिटिंग कर सकते हैं CSS से, ठीक है। अगर आपको डायरेक्ट CSS के जो background tutorial पे जाना है तो डिस्क्रिप्शन में मैं टाइम फ्रेम में उसका टाइम बता दूंगा, आप उस पर क्लिक करके सीधा कोडिंग में चले जाएं, ठीक है। बाकी अभी हम मैं स्टेप वाइज यहाँ पे html में पहले फ़ाइल क्रिएट करूँगा और दिखाऊंगा आपको, ठीक है। html वगैरह अगर आपको सब देखना है तो आप यहाँ से शुरू कर सकते हैं, और अगर आपको C S S direct C S S को एक्सेस करना है, डायरेक्ट CSS वाले पार्ट को देखना है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन पे चेक कर लें, ठीक है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं अपना वी एस कोड एडिटर खोल लेता हूँ। अगर आप बिगिनर हैं तो आपको नोटपैड में स्टार्ट करना चाहिए, ठीक है। तो मैंने एक फ़ाइल, एक फ़ोल्डर यहाँ पे बना रखा था CSS का, और मैं इसी को यहाँ पे खोल लेता हूँ वी एस कोड में। हाँ ठीक है, index dot H T M L और CSS है मेरे पास ये फाइल। अगर आपको नहीं पता कि इन दोनों को कैसे लिंक करा जाता है तो मैंने इसकी वीडियो बना रखी है और मैं वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप प्लेलिस्ट को एक्सेस कर लें। अगर आप स्टार्टिंग से web designing, web development में जाना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं H T M L C S S, तो मैं उसकी जो वीडियो है उसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। तो पहले मैं html का कुछ तैयार कर लेता हूँ माल, जिस पे मैं एडिटिंग करूँगा CSS में, ठीक है। आप नीचे डिस्क्रिप्शन चेक कर लें अगर आपको डायरेक्ट CSS वाले पार्ट में जाना है। अगर html भी सीखनी है आपको तो वीडियो को पूरा देखें यहाँ से, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लाइव सर्वर ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे इसको हाइड कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पे एच वन एक टैग ले लेता हूँ, या पहले मैं एक डिव क्रिएट कर लेता हूँ। अगर आपको ये सब नहीं पता ये सब क्या है तो मैं उसके, मैंने उसके ऊपर वीडियोस बना रखी हैं, आप उसको भी चेक कर लें। मैं डिव के अंदर एक और डिव ले लेता हूँ ताकि मैं बेटर तरीके से आपको बता सकूँ जब मैं CSS की बात करूँगा। यहाँ पे मैं Hackers Hub लिख लेता हूँ और यहाँ पे अगर मैं रिफ़्रेश करता हूँ तो ये मेरा Hackers Hub आउटपुट में आ गया है। और इस डिव के अंदर मैं एक और डिव ले लेता हूँ। डिव एक टाइप का कंटेनर होता है, ठीक है। और इधर मैं ले लेता हूँ पी टैग को, this is the paragraph tag, this is the paragraph tag. और ये एक मेरा डिव है, इस डिव के अंदर ये चीज़ है और इस डिव के अंदर ये चीज़ है और ये पूरा का पूरा एक डिव है, ठीक है। तो पहले चलो इतने से ही बात करते हैं, इतने से ही शुरू करते हैं। मेरा ये देखिए, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने लिंक कर रखा है अपने CSS को यहाँ पे, ठीक है, हेड में लिंक कर रखा है CSS फाइल को। तो अब मुझे डायरेक्ट यहाँ पे इसको यूज़ करना है। तो इससे पिछले वाले वीडियो में मैंने बताया था कि आप html टैग्स को, html के एलिमेंट्स को कैसे यूज़ कर सके कर सकते हैं, कितनी तरह से आप उसको एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें मैं क्या करने करने वाला हूँ कि आपको बताऊँ कि background में आप कितने टाइप्स के एडिटिंग कर सकते हैं background में, ठीक है। तो जैसे ये मेरा डिव है, इसकी मैं एक क्लास क्रिएट कर लेता हूँ। मैंने बताया था पिछली वीडियो में कि कितने टाइप से आप एक्सेस कर सकते हैं। तो एक क्लास एक मेथड था, क्लास एक सेलेक्टर था। तो मैं अगर यहाँ पे लिख दूँ मेन, ठीक है, तो अगर मैं इसके अंदर कुछ लिखूँगा तो मेन को एक्सेस करने के लिए मेरे को डॉट मेन लिखना पड़ेगा, क्योंकि ये एक क्लास है और क्लास को जब आप यूज़ करेंगे तो फिर डॉट से उसको यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा, मैं एक बार इसको हाइड कर लेता हूँ, background, मैं सिर्फ background बताता हूँ, background, ठीक है। अब background के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे सबसे पहले जो मैं बताता हूँ, चलो background के बाद मैं कलर बताता हूँ, ठीक है। आपको लिखना है background कलर, और यहाँ पे ना बहुत सारे ऑप्शंस आपके पास हैं कि आप या तो डायरेक्ट कलर का नाम लिख सकते हैं या फिर हेक्सागन, हेक्सा एक कोड होता है, ठीक है, उससे कर सकते हैं, आरजीबी है। तो कलर्स का जो बात है वो कलर्स में करेंगे। आपको मैं सिंपली अभी background कलर के बारे में बता रहा हूँ। तो मैं अगर लिख दूँ रेड, तो ये जितना भी मेरा इस डिव के अंदर एलिमेंट है, इस डिव के अंदर आ, ये जो जैसे ये वाला डिव है ना, इस डिव के अंदर ही ये सारे एलिमेंट है, हैकर सब और पैराग्राफ, तो पूरा का पूरा डिव में इम्पैक्ट हुआ है उसका फ़र्क, ठीक है। अगर मैं इसका इसको उठा के इसका नाम बदल दूँ, इधर रख दूँ, तो फिर सिर्फ हेडिंग जो हैकर सब है वही रेड होगा, ठीक है। तो इस तरह से आप background कलर चेंज कर सकते हैं। और अगर मैं दोबारा से कंट्रोल सेट कर दूँ, क्योंकि मुझे सब में बताना है, ठीक है, तो ये background कलर की बात हो गई। अगर मैं यहाँ पे एक और चीज़ की बात करूँ तो आप इससे कर सकते हैं ओपेसिटी। ओपेसिटी क्या होता है वो देख लेते हैं पहले। ओपेसिटी आपको लिखना है और यहाँ पे इसकी ओपेसिटी की जो वैल्यू होती है वो होती है ज़ीरो से लेकर वन तक। तो ज़ीरो पॉइंट मैं फाइव लिख देता हूँ, तो आपको ये फ़र्क दिख रहा होगा कि background कलर के साथ साथ मेरा जो इसके अंदर चाइल्ड एलिमेंट्स है, चाइल्ड एलिमेंट्स मतलब कि ये पेरेंट एलिमेंट्स हो गया और उसके अंदर ये चाइल्ड एलिमेंट्स है, मतलब ये जो हो गया एक तरह से बाप कह लो और ये इसके बेटे बेटे वगैरह हो गए। तो अगर मैंने इस पर कुछ चेंज करा है तो इस पर भी वो चेंज होगा, वो भी हाईलाइटेड हो जाएगा, ठीक है। और अगर आपको ऐसा यूज़ नहीं करना ओपेसिटी का, तो मैं क्या करूँगा कि मैं लिखूँगा R G R G B A background colour में, ठीक है। मैं क्या लिखूँगा, background कलर और आर जी बी ए, इस तरह से मैं लिखूँगा। ए को बोलते हैं अल्फ़ा, ठीक है। और उसमें क्या होगा कि background कलर तो आपका हाईलाइटेड हो जाएगा, मगर टेक्स्ट आपका डार्क का डार्क रहेगा, जो पिछली बार नहीं हुआ था, ठीक है। तो मैं अगर यहाँ पे, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि स्टार्टिंग में आप नोटपैड से शुरू करें, क्योंकि मेरे को ये सारी बहुत सारी चीज़ें अपने आप ऑटो में हो जा रही है उसकी। तो मैं अगर यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पॉइंट वन टू एट और कोमा कोमा लगता है यहाँ पे, ठीक है, वन टू एट कोमा ज़ीरो। और यहाँ पे अब मुझे देनी है अल्फ़ा ए की वैल्यू। ए की वैल्यू अगर मैं दे दूँ यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट थ्री, ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या हुआ है कि ये जो कलर है, एक बार मैं इसको पहले इसको ज़ीरो रखता हूँ तो आप देख रहे हैं कि background कलर बिल्कुल का बिल्कुल बहुत हाईलाइट हो गया है। वन रखता हूँ तो थोड़ा और आया, टू रखूँगा तो और आ जाएगा, या एट रखता हूँ तो और डार्क हो जाएगा, और ग्रीन हो जाएगा। तो यहाँ पे सिर्फ background कलर पे फ़र्क पड़ रहा है, इसके ऊपर जो टेक्स्ट लिखा है उस पर फ़र्क नहीं पड़ रहा। अगर मैं ज़ीरो लिख दूँगा तो देखो बिल्कुल background कलर गायब ही हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप हाईलाइट कर सकते हैं background कलर को, और अपने टेक्स्ट पे अपने जो पेरेंट्स और चाइल्ड एलिमेंट्स हैं उन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो दो property हमने देख ली, background colour and background colour के साथ R G B A. R G B क्या होता है? ये रेड ग्रीन ब्लू, इन तीन के ही कॉम्बिनेशन से सारे के सारे कलर्स मिलाए जाते हैं, ठीक है। तो ये था इसके बारे में, और मैं एक बार छोटा कर लेता हूँ इसको, ठीक है। तो इसको मैंने बताया था वीडियो में, इसको बोलते हैं डिक्लेरेशन ब्लॉक, डिक्लेरेशन ब्लॉक या डिक्लेरेशन ब्लॉक, जो भी आपको कहना है, ठीक है। इस सारे को ये होती हैं प्रॉपर्टीज़ और ये होती हैं वैल्यू। अब हम बात करते हैं एक और इसके अंदर जो background में आप चेंज कर सकते हैं। आ, अगर आपको कलर नहीं लगाना है या फिर मैं सब हटा देता हूँ, आप एक जगह ना नोट कर लेना इनको जितने भी प्रॉपर्टीज़ मैं बता रहा हूँ। और मैं अब यूज़ करने जा रहा हूँ background इमेज। तो background इमेज में जाना है आपको, और ये यूआरएल वाला आपको पाथ दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा तो आप ऐसे टाइप कर लें, और इसके अंदर आपको डबल कोट्स लगा लेने हैं। और अगर मैं गूगल पे जाके कुछ लिखूं कि कोडिंग, और यहाँ पे कोई भी इमेज मैं सेलेक्ट कर लूँ, कॉपी, ये आपको दिख रहा है copy image address, copy image address कर लिया मैंने, यहाँ पे जाके पेस्ट कर दूंगा मैं। और यहाँ पे ये देखिए आपको ये दिख रहा होगा कि background में वो पूरे के पूरे डिव पे वो चीज़ आ चुकी है, ठीक है। ये इमेज एड्रेस काफ़ी ज़्यादा लंबा हो गया है, ठीक है। तो इस तरह से आप इमेज को ऐड कर सकते हैं। अगर आपको जैसे मैं इसको अगर कंट्रोल जेड कर दूं, और मैं क्या करता हूं <clears throat> कि इस फाइल को मैं डाउनलोड कर लेता हूं, और मैं डाउनलोड करके क्या नाम रखता हूं, R R dot J P J P G, J P G ही फॉर्मेट होता है ना, हाँ ठीक है। तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ डाउनलोड से, और अपने CSS वाले डेस्कटॉप पे है ना मेरा फाइल, डेस्कटॉप पे इस फोल्डर में मैं CSS वाले में पेस्ट कर देता हूँ, इसका फोल्डर सेम रहेगा, ठीक है। अगर फोल्डर चेंज कर दिया तो आपको उसका पूरा का पूरा पाथ देना पड़ेगा आपको। और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये आर आर करके आ गया है, तो R R dot J P G जैसे ही मैं यहाँ पे करूँगा और रिफ़्रेश करता हूँ तो रिफ़्रेश करे भी नहीं क्योंकि ये लाइव सर्वर है, तो यहाँ पे अपडेट हो चुका है वो। तो इस तरह से आप background इमेज ऐड कर सकते हैं। इसको अगर आपको हाईलाइट करना है तो फिर वही ओपेसिटी वगैरह आप कर सकते हैं, ठीक है। तो अब जो अगली property है मैं बात करता हूँ उसकी, background इमेज हो गया है, background कलर हो गया है, ओपेसिटी हो गई है, background इमेज। और जो background इमेज है उसकी पहले बात कर लेते हैं थोड़ी सी कि ये देखिए, ये चलो, ये तो चलो कि आ, ये शायद रिपीट हुई है इमेज, है ना, क्योंकि ये यहाँ पे ऐसा फंक्शन है, फंक्शन यहाँ पे भी है। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट क्या है कि html का जो बाय डिफ़ॉल्ट जो property है back, background इमेज की वो होती है रिपीटेशन, मतलब वो पूरे के पूरे कंटेनर को कवर करना चाहता है, ठीक है। अगर मैं इसकी आ, मैं एक बार ना इसकी हाइट अगर मैं दे दूँ, मैं जैसे मेन में है ना, तो इसकी मैं हाइट दे दूँ थर्टी पी एक्स, तो थर्टी पी एक्स नहीं, चलो मैं बहुत ज़्यादा दे देता हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि ये पूरा का पूरा कवर करेगा। और अगर मैं और ज़्यादा दे दूँ जैसे, तो ये देखिए इमेज बहुत बार रिपीट रिपीट, ये नीचे भी देखो ये रिपीट हो गई इमेज। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट पूरे के पूरे html को कवर करने के लिए, पूरे के पूरे एलिमेंट्स को कवर करने के लिए ये रिपीटेशन ऑन होती है, ठीक है। अगर आपको रिपीट बंद करना है, रिपीट नहीं करना, तो आपको लिखना पड़ेगा background रिपीट, आपको यहाँ दिख रहा होगा, ठीक है। background रिपीट पे लिख देना आपको नो रिपीट, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये मैं एक बार बड़ा करके दिखा देता हूँ इसको, ये देखिए कोई भी इमेज रिपीट नहीं हो रही है, ठीक है। और अगर आप चाहते हैं इसको कि ये रिपीट हो मगर सिर्फ एक्स डायरेक्शन में हो, और रिपीट, अब देखते हैं, ये देखिए कि ये हॉरिजॉन्टली तो रिपीट हो रही होगी मगर वर्टिकली रिपीट नहीं हो रही है, ठीक है। तो इस तरह से आप रिपीटेशन को कंट्रोल कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि वर्टिकली रिपीट हो मगर हॉरिजॉन्टली ना हो, तो आप यहाँ से देख सकते हैं, आपको एक्सिस, ये वाई एक्सिस होता है ना ये, और ये एक्स एक्सिस, तो उसी तरह से आप समझ सकते हैं इसको, ठीक है। और अगर आपको कुछ नहीं रिपीट रिपीट ही नहीं करनी तो सिंपली मैंने बताया था नो रिपीट आपको लिखना है, नो रिपीट, ठीक है। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि काफ़ी आसानी से आपको समझा सकूँ, ठीक है। अगर फिर भी अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में पूछ सकते हैं मेरे से, और डिस्क्रिप्शन को एक बार ज़रूर चेक कर लें क्योंकि फ्यूचर में अगर कुछ भी अपडेट होगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में ही ऐड करूँगा उसको, ठीक है। तो background इमेज के बारे में हो गया।
रिपीट के बारे में हो गया। अब मैं बात करता हूँ background पोजीशन की। background पोजीशन, जैसे मैं इस इमेज को चाहता हूँ कि ये मेरी राइट की तरफ शिफ्ट हो जाए, तो मेरे को देना पड़ेगा background पोजीशन। यहाँ पे चलो आ नहीं रहा, मैं टाइप कर लेता हूँ। background पोजीशन और कॉलन लगाना है आपको, यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपको जैसे टॉप, ठीक है, और राइट। और जैसे ही मैं सेमी कॉलन लगाता हूँ, ये देखिए आप, इमेज जो है मेरी राइट की तरफ शिफ्ट हो गई है, ठीक है। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट ये जो है सेंटर में रिपीट होगी, शिफ्ट होगी, ठीक है, राइट में लिखूंगा तो मैं। और अगर मैं इसको बॉटम, बॉटम कर दूँ तो ये नीचे की नीचे चली जाएगी इमेज, ठीक है। तो इस तरह से आप कंट्रोल कर सकते हैं इमेज की पोजीशन को, ठीक है। अगर आपने बॉटम राइट लिख दिया है तो वो नीचे की तरफ शिफ्ट हो जाएगी, अगर बाय डिफ़ॉल्ट है तो सेंटर में रहेगी, और अगर टॉप, टॉप लिख दिया है तो टॉप राइट में हो जाएगी, ठीक है। तो उम्मीद है background पोजीशन भी समझ आया होगा। अब बात करते हैं अटैचमेंट की। अटैचमेंट को आ, चलो अटैचमेंट को कैसे समझाऊं। अटैचमेंट को समझाने के लिए मेरे को background को चलो मैं पहले कर लेता हूँ, और मैं यहाँ पे कर देता हूँ स्क्रॉल। बाकी सारे के सारे जो भी इसमें वैल्यूज़ वगैरह मैं बताऊँगा उनको, ठीक है, मगर अभी मैं एकदम बेसिक से शुरू कर रहा हूँ इसको, ठीक है। तो background अटैचमेंट मैंने कर दिया स्क्रॉल, और जब मैं नीचे जा रहा हूँ तो आप दिख रहा होगा कि यहाँ क्या हो रहा है कि इमेज जो है ये भी मेरी साथ साथ मूव कर रही है। अगर मैं यहाँ पे कर दूँ इसको फिक्स, ठीक है, तो अब देखना क्या होगा कि मेरा कंटेनर, मेरा एलिमेंट्स तो नीचे जा रहे हैं, मगर मेरी background इमेज जो है वो फिक्स हो चुकी है, वो नहीं शिफ्ट हो रही है, ठीक है। आप यहाँ देख सकते हैं Hackers Hub, ये वहीं का वहीं है, इमेज नहीं शिफ्ट हो रही है, ठीक है। तो इस तरह से आप इमेज को जो है एब्सोल्यूट में जाके, अटैचमेंट में जाके स्क्रॉल और फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। तो अगली जो property है आ, वो मैं बताता हूँ कि चलो वो प्रॉपर्टीज़ ना मैं बाद में डिस्कस करूँगा, क्योंकि वो थोड़ी एडवांस में आ जाएगी, उसके लिए आपको पैडिंग और मार्जिन समझना पड़ेगा। तो ये वीडियो शायद कितनी देर की हो गई, 16 मिनट की, ठीक है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। बाकी जो भी प्रॉपर्टीज़ रह रही हैं background से रिलेटेड, वो चीज़ एडवांस में आएगी और मैं कवर करूँगा उसको। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।